अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? I hope कि सब अच्छे से होंगे। Rubi's Cooking के एक और रेसिपी में आप सबका स्वागत है। आज मैं कोलकाता का बहुत ही फेमस रेसिपी MUTTON REZALA की recipe लेकर आई हूँ, जो देखने में तो बहुत ही यमी होता है, साथ साथ खाने में और भी टेस्टी होता है। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे 500 ग्राम्स मटन लिया है। मैंने बोन और बिना बोन की सब मिक्स करके लिया है साथ में। यहाँ मैंने काजू ले लिया है और वन टीस्पून खसखस लिया है। खसखस और वो काजू को मैंने एक पेस्ट बना लिया है दोनों को। यहाँ मैंने लाल सूखी मिर्च, थोड़े काली मिर्च और लौंग ले लिया है। यहाँ पे मैंने दो प्याज पीस के बारीक ले लिया, अदरक लहसुन का पेस्ट। यहाँ पे फोर टीस्पून दही है। ये मखाना है जो रज़ाला के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट इंग्रेडिएंट्स है। बाकी ये सब सूखे मसाले हैं, जिसमें मैं लाल मिर्च और हल्दी यूज़ नहीं करने वाली हूँ। हम सिर्फ धनिया पाउडर, काली मिर्च और जीरा का पाउडर और गरम मसाला यूज़ करेंगे। बाकी सब मसाले रज़ाला में यूज़ नहीं करना है हमें। सबसे पहले हम मटन को मैरिनेट करना है। मटन ले लिया है मैंने। सबसे पहले मैं इसमें दही ऐड करूँगी, आधा टीस्पून नमक लिया है हमने। यहाँ मैंने आधा टीस्पून गरम मसाला और आधा टीस्पून भुना हुआ जीरा और काली मिर्च का पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर ऐड करेंगे। सबको अच्छे से हम हाथ से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसे आप, अगर आपके पास टाइम है तो इसे ओवरनाइट मैरिनेट करके रखें। अगर आप ये जल्दी बनाना है आपको तो एक से दो घंटा कम से कम मैरिनेट करके रखना है, जिससे ये बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है मैरिनेट करने की वजह से। मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है इसे।
जिंजर गार्लिक का पेस्ट हमारा रह गया था ऐड करने के लिए, इसे हम वापस ऐड कर लेंगे। ऐड करने के बाद वापस मिक्स कर लेंगे अच्छे से। मिक्स करने के बाद इसे हम ढक्कन से ढक देंगे। और मैंने इसे ओवरनाइट फ्रिज में रखा था अच्छे से मैरिनेट करने के लिए। हमारा मटन बहुत ही अच्छे से मैरिनेट हो चुका है। अभी रेसिपी स्टार्ट करेंगे। इसके लिए मैंने एक कुकर चढ़ा दिया है। MUTTON REZALA मैं घी में बना रही हूँ, इसके जगह आप ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। मैं थ्री से फोर टेबल स्पून घी डालूँगी क्योंकि ऑलरेडी मैंने फ़ैट वाला मटन लिया है। घी मैंने डाल दिया है कुकर में। जैसे ही घी थोड़ा गर्म हो जाएगा, मैं काली मिर्च और लौंग डाल दूँगी घी में। उसके बाद जो हमने कांदा पीस के रखा है उसे डालना है। अक्खा गरम मसाला डालने के बाद हम पिसा हुआ प्याज ऐड कर देंगे। इसे मैंने थोड़ा सा कलर चेंज होने तक हमें इसे भूनना है। तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम में इसे भून लें। अभी हम सूखी मिर्ची ऐड कर देंगे। ऐसे ही कंटिन्यू चला चलाते भूनें क्योंकि प्याज बहुत जल्दी ही चिपक जाता है, इसीलिए कंटिन्यू चलाते रहें। मसाला थोड़ा भूनने के बाद हमने जो मटन मैरिनेट करके रखा था वो डाल देंगे अभी कुकर में। मटन डालने के बाद हमें इसे अच्छे से भूनना है। तकरीबन हमें पाँच से आठ मिनट तक मसाले को अच्छे से भूनना है। भुनने के दौरान ही हम आधा टीस्पून के कम नमक डालेंगे क्योंकि मैंने आधा टीस्पून मैरिनेट करने में मसाले में मटन में नमक डाला है। नमक डालने के बाद वापस भूनते रहेंगे कंटिन्यू। हमारा मसाला लगभग भून चुका है। हमने जो खसखस और काजू का पेस्ट बना के रखा था वो मटन में ऐड कर देंगे। फिर मैं दो मिनट और पकाऊंगी इसे। आप सब MUTTON REZALA kaise banate hain मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए।
मटन का मसाला अच्छे से भून चुका है। अभी हम कुकर का ढक्कन लगा के तीन सीटी ले लेंगे, क्योंकि हमने अभी कम से कम दस मिनट तक मसाले को भूनते हुए मटन को पकाया है। दस मिनट के बाद कुकर का ढक्कन खोलेंगे। दस मिनट हो चुका है। देख सकते हैं आप सब कितना अच्छा कलर आया है MUTTON REZALA का। इसे बस हम पाँच मिनट थोड़ा और पानी को सुखाएंगे, क्योंकि MUTTON REZALA थोड़ा ड्राई होता है। अगर आप थोड़ा पतला खाना चाहते हैं तो आप इसे स्टेज तक ही लास्ट पका सकते हैं। इसे हम अच्छे से दो मिनट और भून लेंगे। भूनने के दौरान ही हम मखाना ऐड कर देंगे, क्योंकि वो ग्रेवी का पूरा फ्लेवर उसमें जा सके। मखाना MUTTON REZALA या चिकन रेज़ाला के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इसके बिना रेज़ाला अधूरा लगता है। जो जो कोलकाता से होंगे उनको पता होगा। थोड़ा मटन मैंने दबा के चेक कर लिया था कि मटन गला है कि नहीं। इसे जस्ट हम पाँच मिनट के आसपास भून लेंगे अच्छे से। गैस का flame high, medium to high रखें, जिससे ये जल्दी भून जाए, क्योंकि हमने मसाला पहले ही भून चुका था। ऐसे हमें इसे थोड़ा ड्राई करना है। हमारा ग्रेवी अच्छे से भून चुका है। अगर इसे आप और ड्राई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। मैं बस इतना ही रखूँगी। मैं इसे गैस का फ्लेम बंद करके ढक्कन ढक के कम से कम पाँच मिनट के लिए छोड़ दूँगी, उसके बाद सर्व करूँगी। चलिए सर्व करके मिलते हैं आपसे। हमारा गर्मा गर्म MUTTON REZALA बनके तैयार हो चुका है। अगर आप सबको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। अगर आप सबको मेरी वीडियो, मेरी रेसिपी पसंद आती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे वीडियो को प्लीज़ एटलीस्ट थ्री मिनट तो ज़रूर वॉच करें। ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी आपको मेरे चैनल पे मिलती रहेगी। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।